Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का important chapter kinship, caste and class early societies के important textual question. First question मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आज मैं करवाने जा रही हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा कि discuss whether kings in early state invariably were Kshatriyas. ठीक है, इसको डिस्कस करो। कहते हैं कि धर्मशास्त्रों को अगर हम देखें तो वहाँ पे क्या कंसिडर किया गया है कि सिर्फ क्षत्रिय जो जाति है उन्हीं को किंग बनने का अधिकार है, क्षत्रिय जाति को ही रूलिंग क्लास जो है वो माना गया है। लेकिन बहुत सी एग्जाम्पल्स देखी हैं हमने, बहुत सी ऐसी रूलिंग डायनेस्टीज़ देखी हैं पहले जिनका क्षत्रियों में ओरिजिन नहीं हुआ, मतलब वो क्षत्रिय नहीं थे। ठीक है, जैसे मौर्यास हो गए। अब जो मौर्यास थे उनको क्षत्रिय कंसिडर किया गया है कुछ लोगों के द्वारा, लेकिन कुछ ब्राह्मणिकल जो टेक्स्ट है, हमारे जो ब्राह्मणों की बुक है, जो ब्राह्मणिकल टेक्स्ट है, उसमें ये कंसिडर किया गया है जो मौर्यास थे वो लो ओरिजिन थे, मतलब वो क्षत्रिय नहीं थे बल्कि वो नीच जाति से बिलोंग करते थे। क्षत्रियों के बाद इमीडिएटली बाद किन्होंने रूल किया भारत पर? शुंगाज और कण्वाज ने। ठीक है, जो कि मौर्याज के सक्सेसर कंसिडर किए जाते हैं। ठीक है, वो कौन थे? वो ब्राह्मण्स थे, वो क्षत्रिय नहीं थे। ठीक है, वो ब्राह्मण्स थे। ये जो सोसाइटी की जो सेक्शंस थी, जैसे जो शुंगास थे, कण्वास थे, इन्होंने पॉलिटिकल पावर पर बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल किया और रिसोर्सेज को एंजॉय किया। लेकिन यहाँ पे कहीं भी हमें नहीं दिखाई देता कि उनका जन्म क्षत्रियों से था। ठीक है, वो ब्राह्मण्स थे, लेकिन फिर भी उन्होंने सोसाइटी को कंट्रोल किया और काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट और रिसोर्सेज को एंजॉय किया। यहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं बनता कि वो क्षत्रिय थे या नहीं थे। ठीक है, अब कुछ और भी रूलिंग क्लासेस थी, जैसे शाकास थे जो सेंट्रल एशिया से आए हुए थे, but the Brahmans consider them. लेकिन जो ब्राह्मण्स थे उन्होंने उनको क्या कंसिडर किया था? मलेच्छ, बारबारियन और आउटसाइडर्स। ठीक है, लेकिन उन्होंने भी रूल किया था भारत पर। ठीक है, सिमिलरली जो गौतमी पुत्रा सतकामी था, ठीक है, वो भी बेस्ट रूलर था सतवाहना डायनेस्टी का। ठीक है, उन्होंने क्षत्रियों के प्राइड, प्राइड को ख़त्म किया था, मतलब कि उन्होंने क्षत्रियों को हराया था। ठीक है, वो खुद क्या थे? एक क्षत्रिय जाति से बिलोंग नहीं करते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने क्या किया था? क्षत्रियों को हराया था। ठीक है, इस ये सतवाहना जो थे वो खुद को क्या क्लेम करते थे? ब्राह्मण्स। ठीक है, सतवाहना जो थे, सतवाहनास जो थे वो कौन थे? ब्राह्मण्स थे, और उन्होंने क्षत्रियों को हराया था। लेकिन अगर हम ब्राह्मणों की बात करें, उनकी सोच विचार की बात करें, तो उनके विचार में क्या है, जो किंग होना चाहिए वो हमेशा किस जाति से बिलोंग करना चाहिए? क्षत्रियों के। ठीक है, लेकिन फॉलोइंग एग्जाम्पल से ये शो हो जाता है कि पहले की जितनी भी रूलिंग डायनेस्टीज थी वो सभी क्षत्रिय नहीं थे, कुछ ब्राह्मण्स थे, कुछ लो कास्ट के लोग थे, उन्होंने भी रूल किया था। Thank you.